Hello guys, welcome to my YouTube channel, आपका अपना channel HK Sir. I think सभी बच्चे अच्छे होंगे, जबरदस्त होंगे, मस्त होंगे। मैं आज आपके लिए रेन एंड मार्टिन का फर्स्ट चैप्टर लेकर आया हूं, जिसका नाम है parts of speech. ध्यान से देखना, मैं रेन एंड मार्टिन से आपको जो कॉम्पिटिटिव लेवल की बुक आपको दिख रही होगी शायद, रेन एंड मार्टिन लिखा हुआ है, रेन एंड मार्टिन। ये बुक एक इतनी एडवांस बुक है कि जो भी बच्चे सीजीएल या सीपीओ लेवल का एग्जाम्स करते हैं और या कोई भी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स करते हो तो आपको हर कोई टीचर, हर बेस्ट टीचर रेन एंड मार्टिन की सलाह देगा। और मैं गारंटी के साथ कहता हूं, किसी भी कॉम्पिटिशन, कॉम्पिटिशन लेवल में रेन एंड मार्टिन एक मात्र उपाय है जो कि आपको एक जबरदस्त बना सकता है आपकी इंग्लिश को। और आप वीडियो में भागना नहीं है, बस रुके रहना है। मेरी गारंटी, आज आप parts of speech सीख जाओगे और कभी नहीं भूलोगे parts of speech. और हाँ, एक बात और आपके माइंड में आएगी कि सर आप गलत सिखा रहे हो। रेन एंड मार्टिन खुद इस चीज को प्रेफर करती है जो मैंने लिखा है, क्योंकि मैंने क्या लिखा है ध्यान से देखना। मैंने लिखा है सबसे पहले नाउन, उसके बाद में सेकंड नंबर Adjective का होता है। और हम सभी किताबों में देखते हैं कि Pronoun होता है, बट नहीं, सेकंड नंबर Adjective का होता है, थर्ड नंबर Pronoun होता है, फिर वर्ब होती है, एडवर्ब है, फिर प्रेपोजिशन होता है, प्रीपोजिशन नहीं प्रेपोजिशन, फिर होता कंजंक्शन। क्या पढ़ते हैं इसे? कंजक्शन नहीं पढ़ते, क्या प्रोनाउंसिएट करना? कंजंक। भाई लिखा हुआ है जंक्शन। जंक का मतलब होता है टू ज्वाइन, कनेक्ट करना, किसी चीज को जोड़ना, इसे जंक कहते हैं। तो यह है कंजंक्शन। और ये होता है इंटरजैक, इसमें जैक लिखा हुआ है, इंटरजैक्शन। ध्यान से पढ़ना, हाँ बहुत इंपॉर्टेंट बात है, सभी मिस्टेक करते हैं, कंजैक्शन बोलते हैं, नहीं ये रॉन्ग होता। सही कौन सा है? कंजंक्शन, कंजंक्शन। और नंबर एट पे होता है इंटरजैक, ये इसमें जैक होता है, आप इस जैक को ना इसमें लगा दें, ये होता है इंटरजैक्शन और ये होता है कंजंक्शन। एक बार और रीड आउट करो मेरे साथ में, नाउन, Adjective या Adjective को Adjective, pronoun and verb, adverb, preposition, conjunction and interjection. इनको सर कैसे याद रखेंगे? याद रखने की बेहतरीन ट्रिक आपके लिए बताऊंगा कि आपने क्रम में सीरीज वाइज कैसे याद रखोगे। यह भी एक क्वेश्चन होता है अपने आप में कि भाई नाउन के बाद में क्या आता है। नाउन के बाद में Adjective आता है। हम मिस्टेक करते हैं, सभी टीचर्स हमको पढ़ाते हैं कि नाउन के बाद में Pronoun आता है, बट Pronoun नहीं आता। नाउन के बाद में Adjective का यूज करना है आपको। फिर ध्यान से देखो क्या ट्रिक है सर, हम कैसे याद रखेंगे। मैंने एक ट्रिक लिखी है, नाप और वापसी। आप याद रखना, अगर हम किसी टेलर के पास में कपड़े सिलवाने के लिए डालते हैं और वो हमारी नाप जो हमने उसकी हमारी पैमाइश उसने की है हमारे शर्ट और पैंट की, और उसको भूल जाता है तो वो हमको दोबारा बुलाता है कि आप जी नाप को वापसी दे के जाओ, नाप वापसी। तो एन से क्या है नाउन, ए से Adjective, पी से Pronoun होता है, और ये सभी जानते हैं, वी से वर्ब, ए से एडवर्ब, पी से प्रेपोजिशन, सी से कंजंक्शन और आई से इंटरजेक्शन होता है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है और याद रखना इस ट्रिक को, नाप वापसी के याद। आप इसको तो जानते हो यहां से नीचे क्रम में लगाना, बट आपसे मिस्टेक क्या होती है कि आप नाउन के बाद में Pronoun को यूज करते हो। नहीं, नाउन के बाद में Adjective का आपको यूज करना है। बहुत फैक्चुअल पॉइंट है। आओ अब हम parts of speech को समझते हैं। Parts of speech आखिर होता क्या है, इसका क्या यूज होता है, ये क्यों इंपॉर्टेंट होता है, जरूरी है समझना। इसके अलावा इंग्लिश क्या और कहीं से भी आती है? नहीं आती दोस्तों। केवल parts of speech अगर तुमने कंप्लीट कर लिया तो शायद आप ग्रामर के एक ग्रांड मास्टर बन जाओगे और आपको कोई मिस्टेक नहीं होगी ग्रामर में। सबसे बड़ी बात क्या होती है, parts of speech में हमें कोई क्रम से सीरियल से पढ़ाने वाला नहीं मिलता और इसीलिए हम इसे एक अच्छा नहीं बना पाते और अच्छा नहीं सीख पाते। इंपॉर्टेंट बात है, क्वेश्चन भी हम क्रिएट नहीं कर पाते हैं इसमें से, कैसे क्वेश्चन को टैकल किया जाए। ध्यान से देखना, मैं आपके लिए क्रम वाइज बताता हूं कि इनको कैसे यूज करते हैं। सबसे पहले हम parts of speech, पार्ट होता है किसी चीज के हिस्से। मैंने आपके लिए एक वीडियो में और बताया था, काइंड का मतलब होता है प्रकार। प्रकार का क्या मतलब है, देखो मैं आपसे बोलूं कि बाइक उठा लो, आप एक मोटरसाइकिल उठा लो, बाइक में मैं बोलूं पार्ट, सभी में दो टायर होते हैं, एक स्ट्रिंग होती है, दो मिरर होते हैं, हेडलाइट सिंगल होती है सभी में। आप ये तो उसके पार्ट हो गए, आपने उसके सॉकर अलग किए, टायर अलग किए, उसका इंजन अलग किए, ये उसके पार्ट है। काइंड का मतलब हुआ कि अपाचे अलग है, आर वन फाइव अलग है, स्प्लेंडर अलग है, डीलक्स अलग है, ये उनके चेहरे अलग अलग रूप बना दिए, उनके नाम अलग अलग हो गए, ये काइंड्स होते हैं। पार्ट का मतलब होता है कि उस चीज के हिस्से कितने हैं। आप एक ही चीज को ले लो और पार्ट सभी मिल जाएंगे उसमें। मान लो आप एक ह्यूमन बीइंग पर्सन की बात करते हो, किसी भी आदमी को पकड़ लो तो उसके दो हाथ, दो पैर, दो आई, दो ईयर, एक फोरहेड, हेड, ये सभी चीज सेम होती है। बट अगर काइंड की बात करें तो विश्व में हर इंसान का अलग काइंड है। काइंड्स क्या होता है, प्रकार होता है, और पार्ट होता है हिस्सा। बहुत इंपॉर्टेंट बात होती है। चलो हम क्या देखेंगे आज, हम पूरे parts of speech की definition and part of speech क्या है ये समझेंगे। Parts of speech, पार्ट हिस्से हैं, स्पीच मान लें भाषण, भाई इंग्लिश और हिंदी ये लैंग्वेजेस हैं, तो लैंग्वेजेस के अंदर हम क्या जानते हैं कि इन भाषण, हम इनके इनके द्वारा भाषण किसी बात को, सबसे पहली बात होती है कि लैंग्वेज क्या है। लैंग्वेज एक माध्यम होता है किसी बात को कहने का या सुनने का, अपनी बात को किसी के सामने रिप्रेजेंट करने का। ये लैंग्वेज के बगैर हम नहीं कर सकते, चाहे हम इशारे में करें, कोड वर्ड में करें, रिटर्न लिखकर करें, ओरल या बोलकर करें, यही एक लैंग्वेज होती है। ठीक है, तो parts of speech में पहला Noun होता है। Noun को हम जानते हैं, हिंदी मीडियम वाले बच्चों को भी गजब समझ में आएगा। ध्यान से देखना, जितने बच्चों हिंदी मीडियम वाले हैं या हिंदी जिनकी बहुत अच्छी है, इंग्लिश बहुत आसान लगती है। जिनकी इंग्लिश अच्छी होती है उन्हें हिंदी बड़ी आसान लगती है, क्योंकि चीजें सेम है, थोड़ा बहुत फर्क होता है, ज्यादातर नाम वगैरह की चेंजिंग आती है, तो उन चीजों को हम कराएंगे। ध्यान से देखना, Noun के बारे में बताते कि Noun एक संज्ञा संज्ञा होती है। संज्ञा क्या होती है? संज्ञा ये कि आप विश्व में ना, मैं एक छोटी सी डेफिनेशन आपके लिए बताऊं, सभी जॉट डाउन कर लेना, मैं लिख नहीं पाऊंगा यहाँ पे, मैं examples जब कराऊंगा जब लिखूंगा इन्हें इरेज करके। पहले Noun क्या होता है हम सीखते हैं, आप पर्सन, प्लेस और थिंग, नहीं, इन सब बातों को नहीं रटना, आपको याद रखना है कि जो विश्व में कोई चीज है जिसका नाम है वो Noun है। तो डेफिनेशन बड़ी छोटी सी है कि नेम इज Noun, इतना याद रखना कि नेम इज Noun, कि नाम को ही Noun कहते हैं, नाम को ही Noun कहते हैं। बड़ी सिंपल सी डेफिनेशन है। कोई भी चीज आए, मान लो मोबाइल है, कार है, राहुल है, रवि है, गणेश है, कोई भी नाम है, ट्रक है, एरोप्लेन है, बस है, और कोई भी चीज अगर ट्रेन है, तो everything is Noun in universe. जितनी संसार में चीजें हैं सभी Noun है। ठीक है, Noun के पार्ट्स में बाद में खोलूंगा जब वीडियो लेकर आऊं, बस आप इतना समझो नेम इज Noun, नाम को ही Noun कहते हैं। अब अच्छा, आप एक क्वेश्चन बताओगे कमेंट में, क्या कोई विश्व में इन यूनिवर्स ऐसी चीज है जिसका कोई नाम ना हो? जरूर कमेंट में बताना है। और प्यारे बच्चों, जो हमारे चैनल पे नए बच्चे हो, प्लीज हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना, क्योंकि आपको एक बहुत अच्छे लेवल की इंग्लिश अगर करनी है और आपको बेसिक से लेकर बिल्कुल जीरो से मैं करा रहा हूं ताकि आपके अच्छे समझ में आए। जिनको अच्छा आता हो ये ना समझे कि हमें आता हो, उनके लिए भी कोई न्यू फ्रंट मिलेगा। ठीक है, तो वीडियो में लास्ट तक रहना, बस आपसे यही मेरा कहना है। Noun संज्ञा को कहते हैं, नेम इज Noun, मैंने डेफिनेशन बता दी। सेकंड नंबर पे आता भाई Adjective. Adjective एक विशेषण होता है। सीधी बात अगर हिंदी में बताऊं, पहले इंग्लिश में आपके लिए बता दूं, Adjective is a word which describe noun and pronoun. Adjective उसे कहते हैं जो Noun और Pronoun का गुण बताए, जो Noun और Pronoun की क्वालिटी बताए। जैसे बोला रवि एक अच्छा लड़का है, तो रवि लड़के का गुण बताया, लड़का कैसा है, अच्छा।
बोला कि वह एक आ, हसीन है, वह हसीन है, तो हसीन क्या है? गुण है। कौन है हसीन? वह। वह क्या? Pronoun. राहुल Noun है और वह Pronoun है। ये Pronoun का या Noun का गुण बताएगा। ये Adjective की मात्र एक क्वालिटी होती है कि Adjective या तो Noun का और या Pronoun की क्वालिटी बताता है, गुण बताता है, उसे Adjective कहा जाता है। बात आती सर किसी और का भी गुण बताता है क्या Adjective? नहीं बताता, केवल Noun या Pronoun का। फिर डेफिनेशन सुन लो, a word adjective is a word which describe noun and pronoun. दूसरी तरीके से डेफिनेशन लिख सकते हो आप, adjective, adjective can qualify only noun and pronoun. आप हजारों कितनी डेफिनेशन बना सकते हो, वैसे उसका मतलब वही होना चाहिए जो Adjective का है। बात Adjective सभी के समझ में आ गई होगी। हैंडसम, वेल, गुड, बैड, ये सभी एडजेक्टिव्स होते हैं। बात करते हैं Pronoun की। Pronoun is a simple word. Pronoun का मतलब क्या होता है? जो इंस्टीड ऑफ Noun आ जाए, जो Noun को रिप्लेस कर दे। एक छोटी सी डेफिनेशन बता रहा हूं Pronoun की, बड़ी छोटी, बड़ी स्मॉल है। इन प्लेस ऑफ Noun. फिर सुनो, इन प्लेस ऑफ Noun, जो Noun की जगह पर आ जाए और Noun को रिप्लेस कर दे, हटा दे, उसे Pronoun कहते हैं। ध्यान से सुनना, Pronoun Noun की रिपीटेशन को हटाने के लिए आता है। जैसे यह है, वह है, तुम, he, she, it, I, you, we, they, this, that, everything, everybody, all are pronoun. ये कैसे Noun को रिप्लेस करते हैं? मान लो मैं एक काव ले लेता हूं, बड़ा प्यारा पशु होता, एक गाय की बात करते हैं, मैं कहूं गाय हमारी माता है। अब मैं बार-बार गाय नहीं कहूंगा, गाय दूध देती है, गाय के चार पैर होते हैं, दो सींग होते हैं, गाय एक बहुत अच्छा, मैं बार-बार गाय ना कहकर एक बार गाय कहूंगा, गाय हमारी माता है, गाय, अब गाय नहीं कहूंगा, वह दूध देती है, उसके, अ, उसको, उसकी हमें रक्षा करनी चाहिए, वह बहुत प्यारा पशु है, पालतू पशु है। तो आप वह का यूज कर दिया, किसके लिए? गाय के लिए। प्यारा पशु कौन है? गाय। तो आप समझ गए होंगे जो Pronoun होता है Noun की रिप्लेस को हटा देता है, मतलब बार-बार जो रिपीट, सॉरी रिप्लेस कर देता है रिपीटेशन को। किसको रिप्लेस करता है Pronoun? Noun की रिपीटेशन को। एक मान लो हम मोदी की बात करते हैं, मोदी भारत का प्रधानमंत्री है, वह देश पे, वह देश पे राज कर रहा है, उसकी हर जगह चलती है, वह चाहे तो देश में कुछ भी कर सकता है। तो मैंने मोदी के लिए वह लगा दिया, क्या लगा दिया? वह। तो ये Noun को रिप्लेस कर दिया मोदी जी को, नरेंद्र मोदी जी को रिप्लेस कर दिया और उसकी जगह Narendra Modi is a noun, वह नरेंद्र मोदी का नाम है और नाम से Noun कहते हैं, तो Noun को रिप्लेस कर दिया किसने? वह ने। एक और एग्जाम्पल लूं, बोला, मान लो मैं अपने ऊपर लूं कि Hakim Sir English पढ़ाते हैं, वह रेनिन मार्टिन से पढ़ाते हैं, वह, या फिर मैं, मैं कहूं कि मैं रेनिन मार्टिन के द्वारा पढ़ाता हूं, मैं बच्चों को कोचिंग भी कराता हूं, मैं स्कूल में भी पढ़ाता हूं, तो ये क्या हुआ, मैं आ गया किसके लिए, हाकिम के लिए। तो आपने समझा होगा कि pronoun is a word which can replace noun. ये बहुत बड़ी डेफिनेशन होगी, छोटी याद रखो दोस्तों, बहुत छोटी। इन प्लेस ऑफ नाउन, जो नाउन को हटा दे और खुद आ जाए, जो नाउन की जगह पे आ जाए, इंस्टीड ऑफ नाउन कर लो या इन प्लेस ऑफ नाउन कर लो। समझ में आ गया होगा Pronoun क्या होता है। बात करते हैं वर्ब की। Verb is a word which show time, जो समय को दिखाए उसे वर्ब कहते हैं। वर्ब के बारे में मैंने एक और क्लास अपलोड की है, हमारे चैनल पे जाके आप इसको देख सकते हो और ये समझ सकते हो कि वर्ब क्या है। वर्ब ना, वर्ब एक काम को कहते हैं, आप कुछ भी करते हो ना उसे वर्ब कहते हैं। क्रिया क्या होता है? क्रिया, क्रिया होता है आना जाना, खाना, नाचना, सोना, पढ़ना, पढ़ाना, खेलना, कूदना, ये सभी वर्ब है, ये क्रिया है। तो वर्ब क्या होता है? जैसे मैंने बोला मैं पढ़ा रहा हूं, I am teaching you, मैं तुमको पढ़ा रहा हूं, तो टीचिंग क्या है? वर्ब है। पढ़ाना क्या है? एक काम है, एक वर्ब है। काम को वर्ब कहते हैं, याद रखना इसे। सर डेफिनेशन क्या होती है मैं आपके लिए बता दूं कि वर्ब की सीधी डेफिनेशन क्या होती है। Verb is a tense. Sir आप बहुत अलग पढ़ाते हैं, नहीं भाई, मैं बहुत बड़ी डेफिनेशन भी करा सकता हूं, कोई फायदा नहीं होना उसका। आपको उतना याद रखना है जो इंपॉर्टेंट है। वर्ब समय को दिखाती है, वर्ब से टेंस पहचाना जाता है, वर्ब से टाइम को नोटिस किया जाता है, समझा जाता है कि इसमें कौन सा टेंस है। Tense is a time, verb is a time. Verb से ही समय बताया जाता है, तो वर्ब को ही टाइम कहो आप, verb is a time. I think सभी बच्चों को वीडियो अच्छी लग रही होगी और जैसी आपको लग रही है आप जरूर कमेंट में बताना मेरे प्यारे साथियों। मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूं और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना दोस्तों, ठीक है। और आगे मैं बात करता हूं सर एडवर्ब क्या होता है। देखो Adjective तो होता है विशेषण, हिंदी मीडियम वाले बच्चों के हिसाब से बता रहा हूं, जो नाउन Pronoun का गुण बताए। Adjective क्या होता है भाई, एक मिनट ध्यान से देखना, मैं थोड़ा मोबाइल देख लूं, मैं खुद अकेला हूं वीडियो बनाने वाला, कभी मोबाइल बंद हो गया हो, बस एक मिनट के लिए।
ठीक है, मैंने मोबाइल देख लिया है, ठीक है, ओके है। बात करते हैं एडवर्ब की। Adverb is a word which can qualify every part of speech. Adverb एक ऐसा वर्ड होता है जो पार्ट ऑफ स्पीच मतलब खुद को भी क्वालिफाई कर सकता है। एडवर्ब गुण बताता है वर्ब का भी, Adjective का भी और एडवर्ब का भी, और समय समय पे ये सभी को भी क्वालिफाई कर सकता है, हर पार्ट ऑफ स्पीच को। सर Noun को कैसे करता है? Noun को करता ओनली राजू इज गोइंग, केवल राजू जा रहा है। तो केवल किसके सामने लगा? राजू के सामने, तो इसने Noun भी क्वालिफाई कर दिया। एक क्रिया विशेषण कैसे होता है सर? जो क्रिया की विशेषता बताए। बोला यू कैन रन फास्ट, तुम तेज तेज दौड़ सकते हो। बस दौड़ने को बताया तेज, कैसे दौड़ सकते हो? तेज दौड़ सकते हो, fast. I can speak fluently, मैं तेज बोल मतलब लाउडली या फ्लो से बोल सकता हूं। तो बोलने का गुण बताया, इसलिए क्रिया विशेषण कहते हैं। जैसे इसमें वर्ड आते हैं एडवर्ब में, बहुत, वेरी, ज्यादा, इनफ के लिए होता है, तीन बार, हाँ टाइम भी डिनोट किया जाता है, thrice, thrice, once, twice, four time, ten times. I went to Agra ten times, मैं आगरा दस बार गया हूं, दस बार गया था। तो ये सेंस आप कहोगे कि टाइम को भी दिखाता है। भाई एडवर्ब में जब एंट्री करेंगे तो क्लियर करा दूंगा दोस्तों, गारंटी है मेरी। वीडियो को मैं सब्सक्राइब, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। और भाई गलत बताएंगे जिसको तुम दिखाओगे इस वीडियो को कि पार्ट ऑफ स्पीच में पहले Pronoun आता, नहीं, मैं आपको प्रूफ दिखा सकता हूं इस बात का। ध्यान से देखना, अगर आपको नहीं भी दिख रहा हो, मैं बड़े प्यार से आपके लिए दिखा रहा हूं। पहले नंबर पे लिखा हुआ देख रहे हो, Noun, Adjective, Pronoun, verb. और रेन इन मार्टिन मात्र एक ऐसी बुक है ग्रामर की जो सबसे एडवांस बुक मानी जाती है। मैंने आपके लिए फिर पृष्ठ दिखा देता हूं, रेन इन मार्टिन के नाम से बुक आती है। और आपको अगर एडवांस आप अपनी इंग्लिश जबरदस्त ग्रामेटिकल पोर्शन करना है तो भाई रेन इन मार्टिन परचेज करना बस, चाहे आपको ऑनलाइन मंगानी पड़े, कहीं से मंगानी पड़े, अगर जबरदस्त बनना है तो दोस्तों रेन इन मार्टिन एक बहुत बेहतरीन लेवल की बुक है और इसको मैंने बहुत बार स्टडी की है, अपने आप में इनफ है। इसके बाद आपको और बुक्स नहीं पढ़नी पड़ती।
और रूट वर्ड भी बहुत है इसमें, वोकेबलरी से भरी हुई है। बात करते हैं प्रेपोजिशन की। सर प्रेपोजिशन होता है, प्रीपोजिशन होता है? नहीं, प्रेपोजिशन होती है राइट प्रोनाउंसिएशन। आप प्रीपोजिशन पढ़ते हो, पढ़ो, मैंने कोई प्रॉब्लम नहीं भाई। प्रेपोजिशन होता है संबंध सूचक, जो संबंध बताए। और डिटेल में जब बताऊंगा या प्रेपोजिशन सिखाऊंगा। प्रे, प्रे का मतलब पहले, और पोजीशन होता है कोई जगह से जब ये पहले आ जाए किसी चीज से, उसे प्रेपोजिशन बोला जाता है। जैसे मैं के लिए इन आता है, पर के लिए एट आता है, ऊपर के लिए ऑन, अपॉन, फ्रॉम, ये सभी प्रेपोजिशन है। जैसे मैं कमरे में हूं, I am in room, तो इन कमरे में के लिए आया, तो ये प्रेपोजिशन होते हैं। कमरे से पहले इन आया। वह स्कूल पर है, he is at school, school पर, एट किस किससे पहले आया? स्कूल से पहले आया। कनजंक, भाई जंक का मतलब होता है to join, to connect. Preposition तो संबंध सूचक होते हैं, जो संबंध जोड़ दें। और कंजंक्शन क्या होता है? जो एक दूसरे को समुच्चय मतलब कनेक्ट कर दे, जोड़ दे। बोला रवि एंड श्याम, रवि को श्याम के साथ जोड़ दिया। एंड आ जाए, बट आ जाए। मैंने कहा you are, you are teaching students but I can't like you, परंतु मैं तुमको पसंद नहीं करता। एक कंट्रास्ट बात हो, but still, yet, nevertheless, इधर और नीदर नॉर, ये सभी कंजंक्शंस होते हैं। Both and as well as, सभी क्या है? कंजंक्शन। बोला I as well as my students am going to Agra. सभी बच्चों को माइंड में सेट हो गया होगा कि कंजंक्शन क्या हो। मैं भाई आपके लिए ना कंजंक्शन की डेफिनेशन भी सुनो। Conjunction is a word which connects everything. Sir conjunction हर चीज को जोड़ सकता है। हाँ, आप Pronoun जोड़ लो, वर्ब जोड़ लो, Adjective जोड़ लो। Adjective जोड़ के दिखाऊं, अभी बताता हूं। बोला Mohini is a beautiful and intelligent कर लो, तो ब्यूटीफुल एंड ने जोड़ दिया इंटेलिजेंट से। मोहिनी, मोहिनी एक सुंदर और होशियार लड़की है। सर Pronoun को कैसे जोड़ते हैं? बोला आई एंड you, लव अदर्स, मैं और तुम दूसरों से प्यार करो। आई और यू, आई के साथ यू को जोड़ दिया एंड ने, तो भाई कंजंक्शन इज आ समुच्चय बोधक। हिंदी में आपने सुना हो, जो जोड़े, जो समुच्चय करे, साथ साथ करे, समुच्चय का मतलब साथ साथ कर दे। सर इंटरजेक्शन क्या होता है भाई? Interjection, interjection is a word when, uh, when you feel suddenly. Interjection एक ऐसा वर्ड होता है कि जब आप एक अचानक फील करो किसी। सर आप अपने पास से डेफिनेशन बना रहे, भाई डेफिनेशन रटा मत करो, उसका मतलब समझो क्या होता है। इंटरजेक्शन होता है जब आप सडनली फील करते हो किसी चीज को। मैंने लिखा है सडन, अचानक, कोई खुशी की बात हो, कोई गम की बात हो, तो सभी सैडनेस हो, हैप्पीनेस हो, सडनली आए जब, तो उसे एक्सक्ले, अ, इंटरजेक्शन बोलते हैं। जो एक्सक्लेमेटरी होता है ना, वो इंटरजेक्शन ही होता है। प्यारे बच्चों सभी को समझ में आया होगा मैंने parts of speech को कितने गजब से सिखाया। सभी को मैं आशा करता हूं अच्छी लगी होगी वीडियो। और भाई ऐसी वीडियो पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। आप थैंक्स, थैंक्स अ लॉट। और मैं इससे अगली वीडियो लेके आऊंगा प्रेपोजिशन की। प्रेपोजिशन हम एक एडवांस लेवल पे करेंगे प्यारे दोस्तों। प्रेपोजिशन बहुत, अ, डिफरेंट लेवल से मैं कराऊंगा सभी बच्चों को। आप चैनल पे विजिट करना ना भूलें। इसके, इसके अगली वीडियो प्रेपोजिशन होगी। और जिस बच्चे को हमारे, अ, मतलब जो बच्चे कमजोर वीक हैं ग्रामेटिकल पोर्शन, टेंस, सेंटेंस या कोई भी अगर उन्हें प्रॉब्लम है तो मैंने अपने चैनल पे कराया है। और हमारा चैनल अभी एक बिगिनिंग में है, शुरुआती, अ, पॉइंट पर है, तो आप ज्यादा से ज्यादा शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। और अपने ग्रामेटिकल पोर्शन, पोर्शन को हमारे चैनल पे जाकर आप देख सकते हो और अपने ग्रामेटिकल पोर्शन को मजबूत कर सकते हो। Thanks, thanks a lot.